कहते हैं कि जोडिया उपर वाला बनाता है लेकिन आज हम 10 एसे अतरंगी शादी शुदा जोडों के बारे में जानेंगे जीने देखने के बाद आपका ये भ्रम दूर हो जाएंगा कि जोडिया सच में उपर वाला बनाता है तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते है नमबर वन लास्षे शादी क्यों चोग गये ना लेकिन ये सच है थाइलेंड के चाडिल डीफी ने जो किया वो शायद अब तक किसी ने ना किया हूंगा और ना ही कर पाएंगा इन्हों ने तो अपनी गल्फ्रेंड की मोत के बाद उसकी लास्षे ही शादी कर डाली धर गरीब शादिया करने वालों में भारत के धुरंदरों का नम शामिल है अब इस महुतरमा से मिलिए ये है बिमला दास 2006 में इनका जैरीले कोब्रा पर दील आ गया था और इन्होंने कोब्रा से शादी कर डाली मैं इनसे कहना चाहूंगा कि क्या इस देश में नवजवानों क मिलना होता है तो वो उसके बिल के पास जाकर दूट डालती है जिसे सुनकर साप उसके पास आ जाता है खेर मुझे तो ये खिसके लिए लगती है नंबर द्री मगरमच्चे शादी जिस जानवर के पास इंसान जाने तक को कत्राता है मैक्सिको में रहने वाले एक शक्स ने उसी मगर मश्य शादी कर डाली ये एक मैक्सियन मेर था जिसने सद्यों पुरानी रीती रिवाजू के चलते एक मगर मश्य शादी की ये घटना मेक्सिको के एक छोटे से मचली पकड़ने वाले गाव ओकसा का की है जहाँ स्यान पेड्रो हुमेलूला के मेर विक्टर हुगो सोसा ने एक साथ वर्षिय मगरमस से शादी की जिसे दुरहन जैसी पोशाग पहनाई गई थी दोस्तों ये मुसाफिर मुवी का बिल्ला नहीं सचमुच का बिल्ला है ये घटना यूके की है जहाँ एक दोबरा हगडे नाम की एक मैला ने इसलिए एक बिल्ले से शादी कर ली क्योंकि उसका लैंडलॉड बाप बिल्ले को घर में दाकिल होने नहीं दे रहा था ये शादी मैला के दोस्तों के मोजूदगी में की गई थी ये शादी करके उस मैला ने अपने ख़ड़स बाप को ये बताया कि उसके बिल्ला से उसे कोई अलग नहीं कर सकता GERMANY में एक पोश्टमेन ने अपनी black and white बिल्ले शेशादी की थी शादी के लिए बिल्ली को किसी दुलहन की तरह सजाया गया था हाला कि इस शादी में उसके साथ काम करने वाले करमचारियों ने आने से सरास मना कर दिया क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ये बंदा सटिया गया है दोस्तों आपको क्या लगता है कॉमेंट में जरूर बताना एरिका लैबरियो नाम की इस ओरत ने 2007 में आईफिल टावर से शादी की थी और साथ ही अपना सरनेम बदल कर आईफिल कर लिया था जब इस महतरमा से इसकी वज़ा पूची गई तो एरिका ने बताया कि मुझे मेरे जैसे ही चीज मिल गई है जिसे दुनिया समझ नहीं पाती उसने बताया कि आईफिल टावर लाको पर्योटों को से घिरा हुआ होता है जो एक दूसरे से बहुत प्यार करते है लेकिन आईफिल टावर से कोई प्यार नहीं करता और इसलिए मैंने आईफिल टावर से प्यार कर शादी की है लागता है इस सोरत की खिसक चुकी है ये घटना 2019 की है जब उनपचास वर्सिया एलिजाबेक होड ने अपने पालतु कुत्ते रिट्रीवर से शादी की थी और ये शादी एक लाइव टीवी शो के दोरान की गई थी इस मैला का कहना था कि उन्हें किसी पूरुस की जरूरत नहीं और वो अपने इस पालतु कुत्ते से ही अपना काम चला लेंगी बाकी तो आप समझ गये होंगे समझ रहो? समझ रहो आप? समझ रहो ना? दूरी टोल्चू के नाम के इस खूपसरत बाडी बिल्डर ने इस एक्स डॉल सी शादी कर लिये थी हम आपकी जानकारी के लिए बता दे कि ये एक बीमारी है और इस बीमारी को एगल मेटो फिला कहा जाता है जहां इंसान गुडिया मूर्ती सहित किसी भी निर्जी वस्तों के प्रती सेक्सियोली अट्रैक्ट होता है फिलाल इसके इस पागलबन को दूर करने के लिए इसे पागल खाने में भरती कर दिया गया तो दोस्तों ये थे देश दुनिया के कुछ अजीबो गरीब का पल्स वीडियो अच्छा लगाऊंगा तो वीडियो को लाइक करे और आने वाले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करे मिलते है अगले वीडियो में